नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल Creating Mathematicians में आपका स्वागत है। साथियों, आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे topic resultant of three forces और मोर देन three forces. मतलब कि किसी पॉइंट पर लगे तीन फोर्स हैं उनका रिजल्टेंट क्या होगा, या तीन से ज़्यादा फोर्स हैं तो उनका रिजल्टेंट क्या होगा, इस पर हम डिस्कस करेंगे। इसी में एक Lami theorem आती है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर भी आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में मैंने एग्जाम में आने वाले हर तरह के क्वेश्चंस को कवर किया है, तो इस लेक्चर को देखने के बाद आप निश्चित ही इसका क्वेश्चन एग्जाम में इजीली कर लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम आते हैं Lami theorem पर। Lami theorem में क्या बताया गया है कि अगर किसी पॉइंट पर कोई पार्टिकल है, मान लीजिए उस पर तीन फोर्स लगे हुए हैं पी क्यू आर, और इन फोर्सेस के इफेक्ट से ये जो पार्टिकल है वो Equilibrium में है, मतलब साम्यावस्था में है, यानी कि संतुलन की अवस्था में है। तो प्रत्येक बल जो है वो शेष दो बलों के बीच के कोण की ज्या साइन के समानुपाती होगा। मतलब क्या है इसका कि जैसे P जो है अपॉन बाकी दोनों जो फोर्स हैं, देखिए P और Q, उनके बीच का एंगल अल्फा है, उसका साइन लिया जाएगा अपॉन में। ऐसे ही Q के नीचे जो है बाकी दो जो एंगल हैं P और R, इनके बीच का एंगल बीटा है, तो उसका साइन मतलब साइन बीटा लिया जाएगा। ऐसे ही R अपॉन साइन गामा हो जाएगा। मतलब कि जो भी यहाँ पर ऊपर फोर्स हैं उनके नीचे जो है वो बाकी जो दो फोर्स होंगे उनके बीच के एंगल का साइन लिया जाएगा। तो ये Lami theorem यहाँ पर दी गई है। इसका यूज हम जो है वो रिजल्टेंट निकालने में तो नहीं करेंगे, यहाँ पर हम इसका यूज तब करेंगे जब तीन बल पी क्यू आर जो है वो साम्यावस्था या संतुलन की अवस्था में दिए गए होंगे। कैसे इसको क्वेश्चंस में यूज करेंगे ये आप क्वेश्चंस में देखिएगा। अब हम आते हैं तीन या तीन से ज़्यादा अगर फोर्स हैं तो उनके रिजल्टेंट कैसे निकाले जाएगा उसका, तो उस पर आते हैं। इससे पहले आप जैसे दो फोर्स पी और क्यू होते थे, जैसे मान लीजिए कि ये पी फोर्स है और ये हमारा क्यू फोर्स है, इनके बीच का एंगल अल्फा है, तो इनका resultant R equal to root P square plus Q square plus two P Q cos alpha, ये पढ़ चुके हैं Composition of two forces में, उसमें टू फोर्सेस का था। यहाँ पर जो मैटर है वो थ्री या मोर देन three forces का रिजल्टेंट निकालने का है।
अब देखिए यहाँ पे तीन या तीन से ज़्यादा फोर्स हैं तो उनका रिजल्टेंट कैसे निकालेंगे, इसके लिए समझिए इस बात को। जैसे मान लीजिए कि कुछ फोर्स हैं P1, P2, P3, P4, यहाँ पे मैंने चार फोर्स दिखाए हैं, पांच भी हो सकते हैं, छः भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। तो P1, P2, P3 ये आपको फोर्स दिए गए हैं और ये हॉरिजॉन्टल लाइन या कह सकते हैं एक्स एक्सेस से थीटा वन, देखिए ये P2 जो है वो थीटा टू एंगल पे, P3 जो है वो थीटा थ्री एंगल बना रहा है। ऐसे ही P4 जो फोर्स है देखिए ये थीटा फोर एंगल बना रहा है इस पॉजिटिव एक्स एक्सेस की डायरेक्शन से। इस तरह से यहाँ पे फोर्सेस डिस्क्राइब किए जाएंगे आपको और इन सारे फोर्सेस का रिजल्टेंट हमको निकालना होगा। वो देखिए मैंने यहाँ पे रिजल्टेंट ये आर शो किया है जो कि इसी पॉजिटिव एक्स एक्सेस से एंगल थीटा पर है। अब हमको ये आर और थीटा निकालना है, मतलब इसका बलों का परिणामी और उसकी दिशा हमको निकालनी है, थीटा से हम दिशा को बताएंगे। तो इसके लिए करते क्या है कि ये जितने भी फोर्सेस हैं इन सबको हम हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली यहाँ पर ब्रेक कर लेते हैं। जैसे कि ये P1 है, इसका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में अगर हम यहाँ पे कंपोनेंट लेंगे, देखिए ये P1 जो है वो थीटा वन एंगल बना रहा है, तो ये P1 cos theta one हो जाएगा। और अगर हम इसका वर्टिकली लेंगे तो ये P1 sin theta one हो जाएगा। ऐसे ही अब ये P2 जो है वो देखिए यहाँ पे थीटा टू एंगल यहाँ पर बना रहा है एक्स एक्सेस से, तो इसका जब हम यहाँ पे वर्टिकली लेंगे कंपोनेंट, सॉरी हॉरिजॉन्टली लेंगे तो ये P2 cos theta two हो जाएगा और जब हम इधर वर्टिकली लेंगे तो ये P2 sin theta two हो जाएगा। ऐसे ही हम सबका हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली जब कंपोनेंट ले लेंगे तो x की डायरेक्शन में जितने भी फोर्स आ जाएंगे उन सबको हम ऐड करेंगे तो वो हमने x के बराबर मान लिया। देखिए ये P1 cos theta one plus P2 cos theta two plus P3 cos theta three, मतलब जितने फोर्सेस हैं उन सबको हम यहाँ पर उनके कंपोनेंट ले लेंगे एक्स एक्सेस की डायरेक्शन में, इसको हम कैपिटल एक्स मान लेंगे उनके सम को। सेम ऐसे ही ये हमने जो भी वर्टिकल कैपिटल वाई एक्सेस की डायरेक्शन में लिए उनको हमने कैपिटल वाई मान लिया उनके सम को। तो अब फाइनली हमारे पास दो फोर्स बचेंगे, एक ये बचेगा कैपिटल एक्स फोर्स और ये बचेगा कैपिटल वाई फोर्स। अब हम जानते हैं कि अगर इनका परिणामी आर रिजल्टेंट इस तरीके से है तो R square equal to X square plus Y square होता है। ये हमने दो फोर्सेस इसमें पढ़ा है। तो यहाँ पर R equal to root X square plus Y square हो जाएगा, मतलब कि हमने कैपिटल एक्स निकाला, कैपिटल वाई निकाला और फिर आर के लिए ये फार्मूला यूज कर लिया। तो इस तरीके से हमको इसका रिजल्टेंट मिल जाएगा। अब इसका एंगल थीटा हमको निकालना है, तो इसके लिए यहाँ पर फार्मूला हो जाएगा tan theta equal to Y upon X. इससे हम इसकी दिशा को बता सकते हैं। अब हम इनको यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट्स को कैसे क्वेश्चंस में यूज करेंगे आप देखिए।
साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं नेक्स्ट वीक से एलटी ग्रेड एग्जाम 2021 की सिस्टमेटिकली प्रिपरेशन करवाने जा रहा हूं। मैं regular topic wise video upload करूंगा। वीडियोस अगर आप रेगुलर देखेंगे तो आपको ठीक वैसे ही सारे टॉपिक्स क्लियर होंगे जैसे पेड क्लास में होते हैं। उनके लिए आपको भारी फीस पे करनी होती है, लेकिन मैं जो आपको प्रिपरेशन करवाऊंगा वो आपके लिए फ्री क्लास ही होगी। आगे कुछ समय बाद मैं आपको टॉपिक वाइज नोट्स, क्वेश्चंस और एग्जाम से पहले मॉक टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध कराऊंगा। आप मेरे साथ अगले कुछ महीने जुड़े। मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि यदि आप रेगुलर मेरे लेक्चर्स देखते हैं तो मैं तो आप आगामी एक साल के अंदर होने वाले एलटी ग्रेड एग्जाम या टीजीटी या पीजीटी किसी न किसी में अवश्य ही सफलता प्राप्त करेंगे। यदि आपने GIC एग्जाम के लिए मेरे रिवीजन सीरीज को रेगुलर देखा है तो आप निश्चित ही मेरे ऊपर भरोसा करते होंगे। मैं यकीन दिलाता हूं कि इस भरोसे को कायम रखूंगा। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए यहाँ पे, the forces P Q R acting on a particle are in equilibrium. साम्यावस्था में है किसी पार्टिकल पर लगे हुए तीन बल, उनके बीच जो एंगल दिए गए हैं, देखिए P और Q के बीच का एंगल 150 डिग्री है, Q और R के बीच का 120 डिग्री है। तो हमें इन फोर्सेस में रेशियो निकालना है, PQR का रेशियो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर फिगर बनाते हैं हम इसका। P फोर्स हमने ले लिया, P पहला फोर्स जो है वो हम हॉरिजॉन्टली इस तरह से क्षैतिज ले लेंगे। अब P और Q के बीच का कोण 150 डिग्री दिया गया है तो हमने इस तरीके से ले लिया, ये ये हमने Q फोर्स ले लिया, इनके बीच का एंगल ये 150 हो जाएगा। अब कहा गया है Q और R के बीच का कोण 120 डिग्री है, तो देखिए 150 हुआ, अब इधर 120 लेंगे तो 270, तो बचेगा 90। तो इस तरीके से यानी कि यहाँ पे ये 90 अंश बचेगा और इधर ये हमारा 120 डिग्री हो जाएगा। तो अब हमको यहाँ पे ये हमारा R फोर्स हो गया। तो PQ के बीच का एंगल, Q R के बीच का एंगल और R और P के बीच का एंगल 90 डिग्री पता चल गया। ये दिया नहीं गया था, पूरा 360 होता है, उससे हमने इसको पता कर लिया। अब यहाँ पर देखिए कि हम यहाँ पर Lami's theorem अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि साम्यावस्था में संतुलन की अवस्था में दिया गया है। तो बाई Lami's theorem हमारा हो जाएगा P अपॉन साइन। देखिए P अगर हम लेंगे तो ये वाला एंगल लेंगे, शेष दो जो भी बल होंगे उनके बीच का साइन 120 हो जाएगा, equal to Q upon Q। जब हम यहाँ पे फोर्स लेंगे तो बाकी दो बलों के बीच का कोण यहाँ पे 90 अंश हो जाएगा, ये साइन 90 ले लेंगे हम, equal to R upon R हमारा देखिए ये फोर्स है तो शेष दो बलों के बीच का कोण 150 डिग्री हो जाएगा, तो ये साइन 150 डिग्री ले लेंगे। अब हम इनकी वैल्यूज रख देंगे।
तो वैल्यूज रखने पे हमारा P by root three by two आ जाएगा, साइन वन ट्वेंटी की वैल्यू, साइन नाइन्टी की वैल्यू वन और साइन वन फिफ्टी की वैल्यू वन बाई टू। अब देखिए ये जो अपॉन में लिखा है यही हमारा रेशियो होगा, बट रेशियो इस तरह से फ्रैक्शन में ना देख के हम यहाँ पर इसके लिए करेंगे क्या कि पूरे में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको मिल जाएगा P upon root three equal to Q upon two equal to R upon one. अब ये हमारा root three ratio two ratio one, ये हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरह से ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओ जो है वो सरकम सेंटर है ट्रायंगल एबीसी का। कोई ट्रायंगल है देखिए यहाँ पर, और ओ जो है उसका सरकम सेंटर है। सरकम सेंटर मतलब कि जो उसका एक सर्किल बना है उसके तीनों वर्टेक्स से जाता हुआ उसका सेंटर है। तो ये हमने मान लिया इसका सरकम सेंटर है। ए बी सी ये हमारा कोई ट्रायंगल है, हम ए बी सी ट्रायंगल मान लेते हैं यहाँ पर। तो कहा गया है if three forces P Q R acting along O A, O A के अलोंग जो है यहाँ पे पी फोर्स लग रहा है, ओ बी के अलोंग जो देखिए क्यू फोर्स लग रहा है, और ओ सी के अलोंग जो है ओ हमने इसका सेंटर मान लिया, ये आर फोर्स लग रहा है। तो पी क्यू आर में क्या रेशियो होगा ये हमको निकालना है। तो देखिए यहाँ पर ये एंगल ए है, तो इधर इतना एंगल जो है ये टू ए हो जाएगा। ये आपने थ्योरम पढ़ी होगी कि सेंटर का एंगल जो है वो सर्कमफ्रेंस के एंगल का दुगना होता है, तो ये एंगल टू ए हो जाएगा। ऐसे ही ये एंगल इतना बी है तो इधर ये एंगल आपका ये टू बी हो जाएगा। ऐसे ही ये एंगल सी है तो ये एंगल जो है वो टू सी हो जाएगा। इधर ये टू ए एंगल हो जाएगा, इधर इतना ये टू बी एंगल हो जाएगा ये, और ये एंगल जो है वो टू सी हो जाएगा। अब हम यहाँ पर Lami theorem लगा सकते हैं। तो P अपॉन साइन पी के नीचे हम एंगल लेंगे, बाकी दो बलों देखिए ये क्यू बल है ये आर बल है, तो इनके बीच का एंगल टू है तो ये साइन टू ए हो जाएगा equal to Q upon sine ऐसे ही टू बी हो जाएगा equal to R upon sine two C हो जाएगा। तो पी क्यू आर में जो रेशियो हो जाएगा यही sine two A is to sine two B is to sine two C, option B जो है वो हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पी क्यू आर फोर्स लगे हुए हैं लाइन ओ ए, ओ बी और ओ सी के अकॉर्डिंग और Equilibrium में है, साम्यावस्था में। If point O is in centre, अब पॉइंट ओ जो कहा गया है इन सेंटर, यानी कि जो अंतःवृत्त होता है इन सर्किल उसका ये सेंटर है, तो हमें इन फोर्सेस पी क्यू आर में रेशियो बताना है कि कौन सा सही होगा। अब इसके लिए देखिए यहाँ पे <clears throat> हम इस पे आएंगे कि इन सेंटर हम प्राप्त कैसे करते हैं। तो इन सेंटर जो ये एंगल्स होते हैं इनके एंगल बाइसेक्टर लेते हैं। जैसे ये बी है, इसका एंगल बाइसेक्टर लिया, यानी कि ये हमारा जो है वो बी बाई टू हो जाएगा।
ऐसे ही हम इसका एंगल बाइसेक्टर सी का लेंगे तो इतना एंगल जो है ये हमारा सी बाई टू हो जाएगा। और ऐसे ही ए का लेंगे एंगल बाइसेक्टर तो ये जहां पर भी मिलते हैं ये इन सेंटर होता है। इस बात को हम यहाँ पर यूज करेंगे। अब हमें यहाँ पर पी क्यू आर में रेशियो लगा निकालना है, तो आप इतना समझ चुके होंगे कि पी क्यू आर में अगर फोर्सेस में रेशियो अगर हमें निकालना है तो Lami theorem हम यूज करेंगे। तो उसके लिए जैसे ये P यहाँ पे फोर्स है तो हमको ये एंगल मालूम होना चाहिए, अपॉन में इसके साइन के साथ लेंगे हम। ऐसे ही Q के अपॉन में हम इस एंगल का साइन लेंगे यहाँ पर, और R के अपॉन में इस एंगल का साइन लेंगे हम यहाँ पर। तो अब ये एंगल हम पता करते हैं, तो उसके लिए देखिए यहाँ पे ये b बाई टू हो गया और ये c बाई टू हो गया। तो एंगल जो हमारा बी ओ सी होगा, यानी कि ये angle B O C triangle देखिए इसको, तो ये जो हमारा हो जाएगा 180 minus B by two plus C by two. 180 में से दिस और दिस जब हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये एंगल हमको मिल जाएगा। इस b by two plus C by two को हम 90 माइनस ए बाई टू लिख सकते हैं, तो इस तरीके से ये 90 प्लस ए बाई टू आ जाएगा। तो angle B O C 90 plus A by two आ गया, ये angle 90 plus A by two आ गया। तो देखिए ये ए के सामने का जो था <clears throat> ये 90 प्लस ए बाई टू आ गया, ऐसे ही बी के सामने का ये एंगल जो है वो हमारा 90 प्लस बी बाई टू आ जाएगा, और ऐसे ही इतना ये एंगल जो है वो 90 प्लस सी बाई टू आ जाएगा। अब हम यहाँ पे Lami theorem लगा देंगे, तो P अपॉन साइन P के लिए देखिए इस एंगल को यूज करेंगे हम यहाँ पर, sine 90 plus A by two हो जाएगा equal to Q upon sine 90 plus B by two हो जाएगा। और आर के लिए हम यहाँ पे आर का अपोजिट एंगल ये लेंगे, ये 90 इसका साइन लेंगे, 90 प्लस सी बाई टू हो जाएगा। तो इस तरीके से ये P upon cos A by two equal to Q upon cos B by two equal to R upon sine sorry cos C by two हो जाएगा। साइन 90 प्लस थीटा का यहाँ पे फार्मूला यूज हो गया। तो पी क्यू आर में रेशियो आ जाएगा cos A by two is to cos B by two is to cos C by two. Option C जो है वो हमारा यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ABC is a triangle, force P Q R acting along A O A, O B and O C are in equilibrium if O is orthocentre. अब यहाँ पे O ऑर्थोसेंटर कहा गया है, तो हमें पी क्यू आर में रेशियो निकालना है। ये तीन टाइप के क्वेश्चन है, ऑर्थोसेंटर, इन सेंटर और सर्कम सेंटर पे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अब हमें पी क्यू आर का रेशियो निकालना है, तो इसके लिए फिर से हम इन एंगल्स को ही पता करेंगे। ये ओ ए की डायरेक्शन में ओ पी फोर्स, ओ बी की डायरेक्शन में क्यू और ओ सी की डायरेक्शन में आर फोर्स लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ऑर्थो सेंटर जो हमें मिलता है, जहां पर ये ये परपेंडिकुलर काटते हैं। जैसे ए से हमें सामने वाली साइड पर परपेंडिकुलर ए डी डाला और ऐसे ही सी से सामने वाली साइड पर ए एफ परपेंडिकुलर है और बी से ये सामने वाली साइड पर बी ई परपेंडिकुलर है, ये यहाँ पर ओ पे काटे तो ये ओ ऑर्थो सेंटर हो जाएगा। तो इस बात को अब हम एंगल निकालने के लिए यूज करेंगे। तो देखिए ये एंगल 90 है, ये 90 है, यहाँ पर इसका और इसका सम जो है वो 180 होगा, क्योंकि इनका इनका सम 180 है तो 360 टोटल सम होता है। तो ये ए है तो इतना ये जो एंगल हमारा होगा ये 180 माइनस ए हो जाएगा। अब ये एंगल जो है वो इस एंगल के बराबर है, मींस कि ये भी 180 माइनस ए हो जाएगा। यही बात मैंने यहाँ पे लिखी है। देखिए एंगल बी ओ सी जो है वो इक्वल है एंगल ई ओ एफ के। देखिए ये वर्टिकल अपोजिट एंगल है, शीर्षाभिमुख कोण है ये। तो इस तरीके से एंगल बी ओ सी 180 माइनस ए आ गया। अब ये पी फोर्स के नीचे यहां पर रखा जाएगा, शेष दो बलों के बीच का कोण है तो P upon sine 180 minus आ जाएगा ए। अब Q के नीचे ऐसे ही जब हम देखेंगे तो शेष दो बलों के बीच का कोण ये होगा, तो ये जो है हमारा 180 माइनस बी आ जाएगा। आप सेम इसी चीज को अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही R के नीचे शेष दो बलों के बीच का कोण जब हम ये देखेंगे तो देखिए ये C के सामने का है, तो इस तरीके से ये 180 माइनस सी आ जाएगा। ये वैल्यूज हमने यहाँ पर रख दी। अब साइन 180 माइनस ए जो है वो साइन ए होता है, ऐसे ही Q अपॉन साइन बी हो जाएगा, R अपॉन साइन सी हो जाएगा। तो PQR में रेशियो हमारा आ जाएगा sine A is to sine B is to sine C. But यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं उनमें ये ऑप्शन कहीं पर भी नहीं दिख रहा है। अगर ये ऑप्शन होता तो यही सही हो जाता, बट यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिख रहा है। तो अब हम इसको और सॉल्व करेंगे। साइन ए को लिख लेंगे ए के, साइन बी को बी के और साइन सी को सी के। ये साइन रूल में हमने पढ़ा है, के कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरीके से के कैंसिल होके हमको ए बी सी रेशियो मिल जाएगा पी क्यू आर में। तो ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अब ये क्वेश्चन जो है वो हमारे तीन या तीन से ज्यादा फोर्सेस के रिजल्टेंट के ऊपर होंगे क्वेश्चन। अभी तक Lami theorem के ऊपर क्वेश्चन आप देख रहे थे। तो इसमें देखिए क्या कहा गया है कि five forces acting at a point are in equilibrium, four of them are four four one three K G weight. चार फोर्स दिए गए हैं जो कि आपस में 60 डिग्री के कोण पर हैं। फाइंड द फिफ्थ फोर्स, हमें पांचवा फोर्स निकालना है। तो देखिए यहाँ पर पहले तो हम इन चार फोर्सेस का रिजल्टेंट निकालेंगे। प्रोसेस को आप समझिएगा, क्वेश्चन में ही चार फोर्स जो हमको दिए गए हैं उनका हम रिजल्टेंट निकाल लेते हैं। तो पहला फोर्स जो है वो हम हॉरिजॉन्टल ले लेंगे। अगर पहला फोर्स हम हॉरिजॉन्टल लेंगे तो कुछ कैलकुलेशन में आसानी हो जाएगी, आप इस बात को ध्यान रखिएगा। पहला फोर्स हमने ये चार ले लिया, अब ये 60 डिग्री के कोण पे हमने दूसरा फोर्स चार ले लिया, फिर 60 डिग्री के कोण पे ये हमने तीसरा फोर्स ले लिया वन, ये भी हमारा 60 ही है, तो टोटल इसका 120 एंगल हो जाएगा। और फिर 60 डिग्री के एंगल पर हमने ये चौथा फोर्स ले लिया 3 केजी वेट। अब हम इन चारों का निकालेंगे रिजल्टेंट। तो x इक्वल टू देखिए हो जाएगा ये 4 कॉस 0, इस 4 का इसी क्षैतिज रेखा से हॉरिजॉन्टल लाइन से एंगल 0 है तो 4 कॉस 0। अब इस 4 का जब हम लेंगे तो ये 4 कॉस 60 हो जाएगा। अब इस 1 का लेंगे तो 1 कॉस 120 हो जाएगा पूरा ये सम। ऐसे ही अब यहाँ पे ये भी 60 है, तो जब हम इस 3 का लेंगे तो ये पूरा एंगल कॉस 180 हो जाएगा। अब हम इनकी वैल्यूज रख के सॉल्व कर लेंगे तो x की वैल्यू जो है इस तरह से हमें फाइव बाई टू मिल जाएगी। अब हम y निकालेंगे तो यहाँ पे 4 का जो है 4 साइन 0 हो जाएगा, इस 4 का जो है वो 4 साइन 60 हो जाएगा, इस 1 का जो है वो 1 साइन 120 हो जाएगा और 3 का जो है वो 3 साइन 180 हो जाएगा। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये five root three by two आ जाएगा। अब हमें रिजल्टेंट आर निकालना है तो ये root x square plus y square हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो फाइनली इस तरीके से रिजल्टेंट जो है वो 5 आ जाएगा। तो इन चार फोर्सेस का रिजल्टेंट जो है वो 5 आ गया। अब हम यहाँ पे थीटा निकाल लेते हैं तो theta equal to tan inverse y upon x हम यूज करेंगे तो y ये वैल्यू रख देंगे अपॉन में x की ये वैल्यू रख देंगे तो ये टेन इनवर्स रूट थ्री आ जाएगा, मीन्स की 60 डिग्री आ जाएगा। तो अब हमको रिजल्टेंट पता चल गया कि 5 है और ये एंगल जो है पहले फोर्स से यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन से 60 डिग्री पर है। तो ये रिजल्टेंट जो होगा वो आप समझिए कि इसी फोर की जो दूसरा फोर्स है इसी की डायरेक्शन में ये 5 केजी वेट का रिजल्टेंट आया जो कि 60 डिग्री के एंगल पर है हॉरिजॉन्टल से, या कह सकते हैं पहले फोर्स से। तो ये हमारा इन चार फोर्सेस का रिजल्टेंट आया। तो अब हमको ये पता करना है कि पांचवा फोर्स जो है वो कितना होगा। तो देखिए पांचों फोर्स जो है वो साम्य अवस्था में है, संतुलन की अवस्था में है, यानी कि पांचवा फोर्स जो है वो इन चारों के रिजल्टेंट की अपोजिट डायरेक्शन में होगा और 5 केजी वेट का ही होगा, तभी ये पांचों फोर्स जो हैं वो Equilibrium में होंगे। तो कुल मिला के फिफ्थ जो फोर्स है वो हमारा 5 केजी वेट का होगा, ये आंसर हो जाएगा। और जो सेकंड फोर्स है 4 केजी वेट का, उसकी अपोजिट डायरेक्शन में होगा, अपोजिट डायरेक्शन में होगा, या कह सकते हैं कि पहले वाले से ये 240 डिग्री के कोण पर होगा। तो कुल मिला के हमारा फिफ्थ फोर्स 5 केजी वेट का होगा और पहले वाले फोर्स से ये 240 डिग्री के कोण पर होगा। ये हमारा आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the directions of three forces 1 newton, 2 newton, 3 newton acting at a point, किसी पॉइंट पर ये कार्य कर रहे हैं, parallel to the sides of equilateral triangle. कोई देखिए यहाँ पर इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसके पैरेलल हैं इनकी डायरेक्शन। जैसे ये बीसी साइड है, इसके पैरेलल ये 1 न्यूटन का फोर्स है, एसी के पैरेलल ये टू न्यूटन, 2 न्यूटन का फोर्स है और एबी के पैरेलल ये हमने 3 न्यूटन का फोर्स ले लिया। अब हमें इसी बात की हेल्प से इनके बीच का एंगल हमको निकालना है। तो देखिए यहाँ पर जैसे ये बीसी की डायरेक्शन में ये 1 न्यूटन का फोर्स हो गया है और ये 1 न्यूटन का फोर्स हो गया और इधर ये 2 न्यूटन का फोर्स जो है वो हमारा सी ए की डायरेक्शन में है। तो अगर हम इनके बीच का एंगल देखें तो ये 120 डिग्री बनेगा, क्योंकि अंदर का ये एंगल जो है वो 60 हो गए, तीनों एंगल 60 के होंगे, इक्विलेटरल एंगल ये है। तो इनके बीच का एंगल 120, ऐसे ही ये भी 120 हो जाएगा और ये भी 120 हो जाएगा। जैसे लास्ट पिछले क्वेश्चन में एंगल्स हमको गिवन थे, यहाँ पर एंगल हमें इसी ट्रायंगल की हेल्प से निकालने हैं। अब हम इजीली यहाँ पर x इक्वल टू कर सकते हैं 1 एन कॉस 0 हो जाएगा, क्षैतिज रेखा से पहले वाले का कोण लेंगे क्योंकि ये क्षैतिज ही है तो 0 हो जाएगा। फिर 2 एन कॉस 120 डिग्री हो जाएगा, फिर ऐसे ही ये हमारा 3 एन कॉस 240 डिग्री हो जाएगा। इसमें हम वैल्यूज रख लेंगे कॉस 0 120 कॉस 240 की, सॉल्व करके माइनस थ्री एन बाई टू ये हमारा एक्स आ जाएगा। सेम ऐसे ही वाई हमारा 1 n sine 60 plus 2 n sine 120 plus three n sine 240, इनमें भी हम वैल्यू रख के सॉल्व करेंगे तो y की value minus root three by two n आ जाएगी। अब r इक्वल टू हम फार्मूला लगा लेंगे root x square plus y square, इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो रूट थ्री एन हमारा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी पिछले क्वेश्चन की ही तरह है। यहाँ पर इसमें जो है तीन फोर्स दिए गए हैं, बट यहाँ पर रिजल्टेंट का एंगल पूछा गया है, उसका मैग्नीट्यूड ना पूछकर रिजल्टेंट का एंगल पूछा गया है। तो इसमें यहाँ पर देखिए forces three P, seven P, five P act along the sides A B, B C, C A of an equilateral triangle A B C. तो यहाँ पे ए बी की डायरेक्शन में देखिए थ्री पी फोर्स लगा है, बी सी की डायरेक्शन में सेवन पी फोर्स है और सी ए की डायरेक्शन में फाइव पी फोर्स लगा हुआ है। यहाँ पर ABC of sides 20 units दिया गया है। देखिए यहाँ पे साइड की लेंथ की कोई आवश्यकता नहीं है, वो एक तरह से फालतू में दी गई है। अब हम आते हैं the resultant force makes an angle with sides With side A B, resultant force जो है वो ए बी से कितने एंगल पे है, तो यहाँ पर ए बी हमने ले लिया, थ्री पी जो लगा ए बी की डायरेक्शन में, अलग से ये फोर्सेस को मैंने दिखाया है, देखिए ये थ्री पी फोर्स हो गया, ये हमारा हॉरिजॉन्टल पहला फोर्स हो गया। दूसरा फोर्स ये बी सी की डायरेक्शन में लगा है तो इसी डायरेक्शन में ये सेवन पी ले लिया, और तीसरा फोर्स सी ए की डायरेक्शन में फाइव पी लगा है। एंगल वही इक्विलेटरल एंगल है, तो पिछले क्वेश्चन की तरह one twenty, one twenty, one twenty हो जाएंगे। सेम वर्किंग होगी, एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेंगे बस। अब यहाँ पर हम टेन थीटा का फार्मूला लगाएंगे क्योंकि हमें एंगल पता करना है, तो tan theta equal to Y upon X, this by this रख देंगे तो minus one by root three आ जाएगा, इससे theta equal to one fifty आ जाएगा। यानी कि ये जो पहले फोर्स है, जो एंगल थीटा आता है वो पहले फोर्स या ये कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल से आता है। अगर हम पहला फोर्स हॉरिजॉन्टल लेते हैं, जैसा कि मैंने बोला कि पहला फोर्स आप हॉरिजॉन्टल ही लीजिए, तो उससे 150 एंगल पर है, मीन्स कि कुछ ऐसा यहाँ पर ये हमारा रिजल्टेंट आर होगा जो कि पहले फोर्स से 150 के एंगल पर होगा। ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही होगा। अब आज के लेक्चर को मैं यहीं पर समाप्त करता हूं। मैंने जैसे जो क्वेश्चंस बताए हैं इसी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। अगर आप इन क्वेश्चंस को लगा लेते हैं तो इन टॉपिक्स के क्वेश्चन निश्चित रूप से आप एग्जाम में कर पाएंगे। धन्यवाद।